जब भी हम लोग पावर सिस्टम विजिट पे जाते हैं तो आपने देखा होगा कभी कभी Transmission Line को चेक किया हो तो Insulator के आसपास आपने इस तरीके के सींग देखे होंगे, या कुछ ऐसी पिक्चर आपने देखी होगी जब भी आपने टॉवर ट्रांसमिशन सिस्टम या Transmission Line को देखा होगा, या क्लोज से अगर देखें तो कभी-कभी इस तरीके की इमेज देखी होगी। नाउ ये सारी चीज़ों पे हमें ये जो Insulator के आसपास जो ऐसे सींग दिख रहे हैं, these are what we called arcing horns. इनको हम कहते हैं arcing horns. Horns माने सींग, सींग होता है, तो वैसे ही इनका नाम रखा गया है arcing horns. नाउ इस लेक्चर के अंदर हम लोग जानेंगे arcing horns क्या होते हैं और बहुत कुछ सीखेंगे, इनकी वर्किंग सीखेंगे और इनका क्या इंपॉर्टेंट रोल है सिस्टम में, इन सब बातों को जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एक Insulator की, तो Insulator में क्या-क्या होता है। एक ऊपर होता है हमारे पास कंडक्टर होगा, Insulator की स्ट्रिंग होगी, मेटल का आर्म होगा, ये तीन चीज़ें होती हैं, ठीक है। Now conductor जो होता है वो high voltage high current carry करता है और वो करंट टॉवर जो होता है मेटल आर्म, इसका काम होता है कंडक्टर को होल्ड करके रखना। ये चीज़ें हम लोग स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। तो अब जो टॉवर के अंदर कंडक्टर करंट एंटर ना कर जाए, इसके लिए बीच में लगा होता है ये Insulator स्ट्रिंग, जो कि इस चीज़ को मेंटेन रखता है ताकि कंडक्टर के अंदर का जो करंट है वो कंडक्टर के अंदर ही बना रहे, मेटल आर्म के थ्रू जमीन में ना चला जाए। के आसपास यानी Insulator के आसपास हमें मिलती एयर एंड कंडक्टर के अंदर हाई वोल्टेज प्रेजेंट रहता है, ठीक है। अब एयर और Insulator, ये दोनों Insulator स्ट्रिंग जो हमने यूज़ करी, इन दोनों का काम होता है कि ये मेंटेन रखे कि भाई जो हमारा कंडक्टर है उसके अंदर हाई वोल्टेज और हाई करंट जो है वो उसके अंदर ही रहे, ना कि मेटल आर्म के होते होते ग्राउंड में चला जाए। तो ये काम होता है एयर और Insulator स्ट्रिंग का। नाउ अगर हम बात करते हैं लो ऑपरेटिंग वोल्टेज की, यानी कि अगर वोल्टेज हमारा नॉमिनल है, जो भी रेटेड वोल्टेज है, अगर उस पर हम लोग हैंडल कर रहे हैं तो ऐसे केस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एयर जो होगी वो Insulator की तरह वर्क करेगी और Insulator स्ट्रिंग तो Insulator की तरह वर्क करेगा ही, तो ऐसे केस में कोई दिक्कत नहीं आने की, ठीक है। हेल्दी ऑपरेशन हमें देखने को मिलेगा। पर अगर हम बात करते हैं केस टू, यानी कि सर्ज वोल्टेज, यानी कि surge in the sense high voltage above rated, अगर अबव रेटेड वोल्टेज आ जाता है या किसी भी वजह से, फॉर एग्जांपल लाइटनिंग हो गई या कहीं शॉर्ट सर्किट या कोई भी तरीके की कंडीशन हो गई, एडवर्स कंडीशन हो गई, तो अगर किसी भी एडवर्स कंडीशन की वजह से हाई वोल्टेज आ गया तो ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में एयर जो होती है वो ब्रेकडाउन हो जाती है, ठीक। अब एयर ब्रेकडाउन होने से क्या हुआ, एयर जो होगी वो कंडक्टर बन जाएगी, ठीक। अब एयर क्या होगी, कंडक्टर बन गई है, तो ऐसे केस में सारा का सारा चार्ज इन कंडक्टर से मेटल मेटल का जो आर्म चल रहा था ऊपर उसमें चला जाता है via air without disturbing the insulator, ठीक। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे Insulator बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एयर पहले ब्रेक डाउन कर गई कंपेयर टू द Insulator. देखो हम लोग जब भी Insulator स्ट्रिंग लगा रहे हैं तो हमारा काम क्या है कि भाई Insulator जो होगा वो मेंटेन रखेगा। अब Insulator जो है उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज हाई है कंपेयर टू द एयर, तो ऐसे केस में बहुत चांसेस हैं कि एयर पहले ही ब्रेकडाउन हो जाएगी Insulator के पंचर होने से पहले। तो ये जो एयर का ब्रेकडाउन होना हुआ, इससे क्या हुआ, एयर कंडक्टर बन गई और जो सारा चार्ज जो कंडक्टर में था वो वाया एयर क्या हुआ, मेटल रिंग में एंटर करके ग्राउंड में चला गया, ठीक है। बात समझ में आ रही है। इस फिनोमेना को हम लोग कहते हैं arcing over the surface of the insulator, यानी कि अब की क्या हुआ है, आर्क जो बना है ये कहाँ से बना है, ओवर द सरफेस, यानी कि Insulator के ऊपर से arcing होके जा रही है और इसको नाम दिया जाता है फ्लैश ओवर।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फ्लैश ओवर और पंचर के बारे में मैंने डिटेल में बड़ा बताया हुआ है इंसुलेटर वाले एक लेक्चर में, इंसुलेटर का क्या रोल है Power System में, एंड मैं इसका लिंक दे दूंगा, चेक करना, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो ये हो गया फ्लैश ओवर, यानी कि क्या हुआ, इंसुलेटर कुछ डैमेज नहीं हुए, लेकिन एयर जो थी वो ब्रेक डाउन कर गई, कोलैप्स कर गई। तो ऐसे केस में क्या हुआ, कंडक्टर का सारा चार्ज जो था वो वाया एयर मेटल आर्म के अंदर एंटर कर गया। ना ये एक हेल्दी एक्टिविटी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं होती फ्लैश ओवर होना, क्योंकि क्या होता है कि फ्लैश ओवर होने से क्या हुआ कि जो हायर वोल्टेज आया था जिसकी वजह से इंसुलेटर पंचर हो सकते थे, उससे पहले ही एयर ब्रेकडाउन हुई और वो सारा extra charge, extra voltage via arm चला गया ग्राउंड में। ना अब होगा क्या, जैसे ही ऐसा होगा तो सर्किट ब्रेकर और रिले जो होंगे वो ट्रिप कर जाएंगे, सर्किट ब्रेकर ऑपरेट करेगा, रिले ट्रिप कर जाएगी, और ऐसे केस में क्या होगा, थोड़ी देर के लिए बत्ती चली जाएगी। जैसे ही बत्ती चली जाएगी, एयर क्या होगा, जो एयर हवा चल रही है तो जो एयर आयोनाइज हुई थी वो वहाँ से गायब हो जाएगी और नई फ्रेश एयर वहाँ पे आ जाएगी जो कि आयोनाइज नहीं हुई होगी। और हमारा सारा सिस्टम जैसे ही हम, तो फिर क्या होता है, पाँच मिनट बाद, पाँच मिनट मैंने बहुत ज़्यादा ले लिया, कुछ सेकंड बाद क्या होता है, ऑटो रिक्लोजिंग हो जाती है, जिससे कि सर्किट ब्रेकर वापस से कनेक्ट होते हैं और सप्लाई, हेल्दी सप्लाई जो होती है वो रेगुलेट हो जाती है। तो ऐसे केस में क्या होता है, एयर जो होती है वो अपना सिस्टम बचा के रखती है, कोई टेंशन नहीं है। तो ये एक हेल्दी ऑपरेशन है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ये होता रहता है, ठीक है ना। टेंशन वाली बात कहाँ है, तो हम इसकी स्टडी ही क्यों कर रहे हैं, टेंशन वाली बात समझो। जब ये आर्किंग होती है तो ऐसे केस में इंसुलेटर पंचर भले ही नहीं हुए, पर इंसुलेटर के अंदर क्रैक्स आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी कि एयर का ब्रेकडाउन होने से जो आर्किंग अबव द इंसुलेटर हो गई, over the surface of insulator, वो क्या करेगी, वो आर्किंग इंसुलेटर को डैमेज कर सकती है, क्रैक्स ला सकती है। तो ये जो क्रैक्स हैं डैमेज होते हैं इंसुलेटर, ये समस्या की बात है। क्यों? क्योंकि ऐसा होने से कभी भी इंसुलेटर आपका डैमेज हो सकता है परमानेंटली। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? So that is the main problem. तो इसीलिए हम लोग क्या चाहते हैं कि भाई ये जो आर्किंग हो रही है ये तो हेल्दी है, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन ये इंसुलेटर हमारे डैमेज ना हो। और यहीं से पिक्चर में आते हैं arcing horns. समझते हैं arcing horns के ऑपरेशन को। नाउ arcing horns के ऑपरेशन को समझने के दो तरीके हैं, एक है पोटेंशियल ग्रेडियंट के थ्रू और एक है वेरिएबल वेरिएबल इंपिडेंस के थ्रू। तो पहले हम लोग पोटेंशियल ग्रेडियंट के थ्रू समझते हैं इसको। तो फॉर एग्जांपल मान के चलते ये सिनारियो है ना, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, arcing horns लगाए जाते हैं इंसुलेटर के दोनों तरफ, यानी कि एक तो जो मेटल क्रॉस आर्म है वहां से लेके और एक कंडक्टर के पास से। तो एक तरीके से क्या होता है, ये एक बाईपास का काम करते हैं। So these are arcing horns, और ये जो गैप दे रखा है ये काम करता है आर्किंग गैप का, यानी कि इसको नाम दिया जाता है आर्किंग गैप। ठीक, अब ऑपरेशन समझते हैं। ठीक है, इसका ऑपरेशन क्या होता है, इसका काम क्या होता है, तो ये जो गैप है यही सबसे बड़ा रोल प्ले करता है। ये क्या करता है, बाईपास करता है आर्क को, यानी कि वो आर्क जो इंसुलेटर के ऊपर से जा रही थी वो अब बाया आर्किंग गैप के थ्रू होके जाएगी। तो arcing horns क्या करते हैं, ये एक पाथ दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर तुम सड़क नहीं बनाओगे तो अपने घर के लिए, या अब जहाँ पे भी आपको जाना है वहाँ अगर सड़क नहीं होगी तो इंसान क्या करेगा, गार्डन में से होके जाएगा और अंदर से होके निकल जाएगा क्यारी और ये पेड़ वेड़ खराब करते हुए। लेकिन वहीं पे अगर आप उसे थोड़ी सी सड़क दे देते हो तो ऐसे में क्या होगा, जिसे भी जाना होगा वो सड़क से प्रेफर करेगा जाना। तो ये वही काम करते हैं। ये क्या करते हैं, ये बाईपास एक तरीके का प्रोवाइड करवा देते हैं जिससे कि जो भी आर्किंग वार्किंग होनी है वो इंसुलेटर की सरफेस पे ना होके वाया arcing ऑन हो जाए, ठीक है। तो ये that is the main purpose. Now आप इसको देखते हैं तो फॉर एग्जांपल सर्ज वोल्टेज आया तगड़ा सा, ऐसे केस में क्या होगा, ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है जहाँ पे कंडक्टर वाला पॉइंट है, देखो उसको मैं समझाता हूँ, बहुत ध्यान से समझना। ये वाला जो पर्टिकुलर पॉइंट है यानी कि जहाँ पे कंडक्टर लगा हुआ है, यहाँ का पोटेंशियल ग्रेडियंट कम होगा as compare to the arcing horns का। देखो अब क्या होगा, ये क्या है, ये मेटल का है, ठीक है, और ये वाला जो arcing horn है ये क्या कंडक्टर से जुड़ा हुआ है, तो ये कंडक्टर के पोटेंशियल पे हो गया, कंडक्टर के पोटेंशियल पे, यानी कि जिस वोल्ट जो वोल्टेज कंडक्टर में आ रहा होगा वो सेम वोल्टेज यहाँ पे आ रहा होगा। लेकिन पोटेंशियल ग्रेडियंट एक अलग कॉन्सेप्ट होता है। पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होता है, मैंने ऑलरेडी आपको कोरोना वाले लेक्चर में बताया हुआ, बड़ा डिटेल में हमने पढ़ा था। तो क्या होता है पोटेंशियल ग्रेडियंट बेसिकली ये सिग्निफाई करता है intensity of electric field, intensity of electric field, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कह लो या डेंसिटी कितनी है। फॉर एग्जांपल अगर चार्ज हम बांटेंगे किसी अनयूनिफॉर्म सरफेस पे तो जो शार्प पॉइंट्स होंगे वहाँ पे सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज इकट्ठा होगा, तो उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत डेंस होगी, और जहाँ और जो स्मूथ सरफेस होगा वहाँ पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस, रेयरर होगी या कह सकते हो डिस्ट्रीब्यूटेड होगी। तो यहाँ पे क्या मिल रही है, this is what we called concentrated electric field, ठीक है। नाउ ये जो कंसंट्रेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो यहाँ पे हम कहेंगे ये हाई पोटेंशियल ग्रेडियंट, यानी कि पोटेंशियल ग्रेडियंट ये बताता है कि कितनी इंटेंस इलेक्ट्रिक फील्ड है या कितनी डेंस इलेक्ट्रिक फील्ड है या कितनी कंसंट्रेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो देखो जो शार्प पॉइंट्स होते हैं वहाँ पे क्योंकि बहुत डेंस इलेक्ट्रिक फील्ड होती है इसीलिए वहाँ का हाई पोटेंशियल ग्रेडियंट, और जो रेयर सरफेस, जो स्मूथ सरफेस होते हैं वहाँ पे क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज है, डिस्ट्रीब्यूटेड इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ऐसे केस में इसका जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है वो लो पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ गई बात ये। तो अब देखो इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझो। तो यहाँ पे क्या है, दिस इज अ कंडक्टर, यहाँ पे हमारी स्मूथ सरफेस है, तो ऐसे केस में क्या होगा, यहाँ पे जो चार्ज इकट्ठे होते वो सारे के सारे चार्ज अब यहाँ पे इकट्ठे होंगे। तो क्या होगा, कंडक्टर के पास जो होगा पोटेंशियल ग्रेडियंट कम हो जाएगा और सारा चार्ज क्योंकि शार्प पॉइंट्स पे टिप पे इकट्ठा हो जाएगा आके इस तरीके से टिप पे, यहाँ अगर पॉजिटिव है तो यहाँ निगेटिव, समझ में आ रही बात ये, इसको ध्यान से समझ लो। तो यहाँ पे क्या होगा, सारा चार्ज होगा अपने शार्प पॉइंट्स पे इकट्ठा हो जाएगा ऐसे, और यहाँ पे निगेटिव बहुत सारा, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं जब भी हम चार्ज देंगे तो जो स्मूथ सरफेस होगी वहाँ पे कम चार्ज की डेंसिटी होगी और शार्प पॉइंट्स पे ज़्यादा चार्ज डेंस होगा। तो वैसे ये शार्प पॉइंट्स है तो यहाँ पे खूब सारा चार्ज पॉजिटिव और यहाँ पे खूब सारा चार्ज नेगेटिव इकट्ठा हो गया। तो अब इस एरिया के अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की देखें तो इस पूरे एरिया के अंदर बहुत ही हाई इंटेंसिटी की, बहुत ही हाई डेंसिटी की इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई है। तो यहाँ की क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डेंसिटी है बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू द यहाँ पे इस पर्टिकुलर, अगर हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर कंडक्टर के आसपास, तो उसके मुकाबले यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे केस में क्या होगा, इस पॉइंट का जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा वो हाई होगा। तो यहाँ मैंने लिखा हुआ है हाई पोटेंशियल ग्रेडियंट, तो यहाँ पे बहुत हाई पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा, यानी कि जो arcing gap दे रखा है, arcing gap, यहाँ पे पोटेंशियल ग्रेडियंट बहुत हाई होगा कंपेयर टू द कंडक्टर, तो कंडक्टर के पॉइंट के मुकाबले यहाँ पे सही हो गया, क्लियर हो गया। अब देखो क्या होगा, अब जैसे ही होगा तो ऐसे केस में क्या होगा, एयर जो होगी वो ब्रेक कर जाएगी और सारा का सारा arcing जो होगी वो इन हॉर्न्स के अक्रॉस हो जाएगी। तो यहाँ की यानी कि इस पर्टिकुलर एरिया की जो एयर है वो पहले ब्रेक करेगी, यानी कि अर्लियर ब्रेकडाउन हो जाएगा, अर्लियर ब्रेकडाउन। तो यहाँ का जो एयर होगी वो पहले ही ब्रेक डाउन कर जाएगी as compare to the this air, ये वाली एयर के मुकाबले। तो ऐसे केस में क्या होगा, क्योंकि एयर पहले ब्रेक डाउन कर गई तो सारा का सारा जो हाई वोल्टेज आया था वो इस arcing के थ्रू ग्राउंड में चला जाएगा, यानी कि ये arcing होके ग्राउंड में एंटर कर जाएगी। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ऐसे केस में क्या हुआ, यानी कि arcing हुई सर्ज आने पे हाई वोल्टेज पे, पर अब वाया arcing horns हुई, तो हमने क्योंकि एक पाथ दे दिया तो ऐसे केस में हमारा जो इंसुलेटर था भाई ये, ये देखो बिल्कुल इंटैक्ट रह गया, बिल्कुल बचा रह गया। समझ में आ रही बात ये? तो ऐसे केस में क्या होगा, जो आर्क डेवलप होगा वो अक्रॉस हॉर्न्स होगा, जो कि पहले अक्रॉस इंसुलेटर हो रहा था, और जिसकी वजह से क्या होगा, क्योंकि आर्क अब डाइवर्ट अब हो चुकी है वाया arcing horns, तो इंसुलेटर हमारे बचे रह जाएंगे। समझ में आ रही है? नाउ arcing horns को यहाँ पे हम क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं भाई, arcing horns भी तो डैमेज होंगे, तो यस हम arcing horns को एज अ सेक्रीफिशियल इक्विपमेंट की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है कि जो भी arcing horns है उसको हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, जैसे बकरे की बलि दी जाती है ना शेर को पकड़ने के लिए, बिल्कुल वैसे ही है। तो राजा को बचाने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, प्यादे की बलि दे रहे हैं। तो arcing horns is just like a, अ, पैदल या प्यादा जैसे चेस में होता है, और ये हमारे किंग हैं इंसुलेटर। समझ में आ रही बात है? तो ये इसीलिए इसको लिखा है सेक्रीफिशियल इक्विपमेंट। तो इसका इस्तेमाल हम सेक्रीफिशियल इक्विपमेंट की तरह करते हैं कि भाई जो भी मारना है इसे मार दो, राजा बच जाएगा। ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि ऑब्वियस ही चीज़ है, ये काफ़ी सस्ते होते हैं यार, मेट-, नॉर्मल मेटल के रिंग होते हैं, मेटल से बनते हैं ये, तो ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं, सस्ते होते हैं और ईजी टू रिप्लेस होते हैं। देखो इंसुलेटर अगर डैमेज होगा तो यार बहुत काम करना पड़ेगा, महंगा पड़ेगा। पोर्सलिन का इंसुलेटर खरीदने जाओगे बहुत पैसा खर्च होगा, फिर उनको रिप्लेस करोगे तो भी अगेन टाइम, पैसा, लेबर सब लगेगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम क्या करें, कोई ऐसा सस्ता वाला इक्विपमेंट है जो ईजी टू रिप्लेस है। So these are the role played by the arcing horns. Now अब इसको वेरिएबल इंपिडेंस की थ्योरी समझते हैं। तो वेरिएबल इंपिडेंस क्या कहता है, जब लो ऑपरेटिंग वोल्टेज होगा ऐसे केस में एयर जो होगी वो इंसुलेटर की तरह वर्क करेगी, तो ऐसे में ये जो गैप है ये हाई इंपिडेंस प्रोवाइड करेगा, तो इसमें किसी भी तरीके का करंट फ्लो नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही सर्ज वोल्टेज आएगा, बहुत ही हाई वोल्टेज, तो एयर जो होगी ब्रेकडाउन हो जाएगी। अब क्योंकि एयर ब्रेकडाउन होकर एज अ कंडक्टर बिहेव करती है, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये लो इंपिडेंस, ये जो गैप है ये लो इंपिडेंस बात करेगा। यानी कि अगर हम बात करें इस कंडक्टर से करंट को, यहाँ से करंट को यहाँ पे जाना है, तो उसके पास दो रास्ते हैं। एक रास्ता तो ये है कि वाया एयर होके चले जाए, ठीक है, और एक रास्ता ये है कि ये जो मेटल रिंग यानी कि arcing horn लगाया हुआ है यहाँ से होके चली जाए। ये दो रास्ते हैं। तो पाथ वन जो है ये, ऐसे केस में ये तो एयर ब्रेकडाउन हुई नहीं, लेकिन ये पहले ब्रेकडाउन हो गई because of arcing horns, because of high density, because of high potential gradient. तो यहाँ पे क्या होगा, air act as a conductor ना, यहाँ पे ये एयर कंडक्टर वर्क कर रही है और ये तो मेटल का है ही, तो ये तो कंडक्टर है ही। तो ये वाला जो पाथ है, पाथ टू, ये पाथ वन है, पाथ वन के मुकाबले पाथ टू जो है वो बहुत ही लो इम्पिडेंस पाथ है। समझ में आ रही, बहुत ही क्लियर हो रहा होगा। तो क्योंकि ये पाथ जो है ये लो इम्पिडेंस पाथ की तरह काम कर रहा है, तो ऐसे में जो चार्ज है, जो करंट है, उससे पूछोगे वो कहेगा भाई हम तो लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ फॉलो करते हैं या लीस्ट इंपिडेंस पाथ। तो ऐसे केस में ये वाला हाई इंपिडेंस पाथ की तरह वर्क करेगा और ये लो इंपिडेंस पाथ की तरह, तो हम तो यहीं से जाएंगे। तो ऐसे केस में क्या होगा, सारी arcing जो होगी वो इस arcing horn के गैप के अक्रॉस हो जाएगी। ठीक है, क्लियर हो रहा है। तो arcing horn का जो गैप है वो हाई इंपिडेंस की तरह वर्क करेगा in case of low voltage, यानी कि अगर ऐसा नहीं है कि लो वोल्टेज है तब भी यहाँ पे arcing हो जाए, नहीं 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 नहीं। तो इसीलिए जब arcing horns को अगर देखोगे तो ये हाई इंपिडेंस की तरह वर्क करेंगे एट लो वोल्टेजेस पे, एंड जैसे ही वोल्टेज एक सर्टेन क्रिटिकल वैल्यू को पार करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, ये गैप जो होगा ये एयर को ब्रेक डाउन करके लो इंपिडेंस ऑफर करने लगेगा, जिससे कि arcing उसके थ्रू हो जाए। तो that is the beauty of arcing horn. समझ में आ रहा है? नाउ ये सेम काम हम लोग एक नॉन लीनियर रेजिस्टर से भी करवा सकते हैं। नॉन लीनियर रेजिस्टर के अंदर भी सेम प्रॉपर्टी होती है कि वो भी हाई वोल्टेज पे लो लो रेजिस्टेंस ऑफर करता है और लो वोल्टेज पे हाई रेजिस्टेंस ऑफर करता है। तो इसीलिए बहुत सारी एप्लीकेशंस में हम लोग arcing horns की जगह हम arcing horns को रिप्लेस कर सकते हैं वाया नॉन लीनियर रेजिस्टर के इस्तेमाल से। समझ में आ रहे? तो बहुत जगहों पे हम लोग नॉन लीनियर रेजिस्टर का भी इस्तेमाल करते हैं in place of arcing horns. तो I hope आपको लेक्चर पसंद आएगा, सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गए, ठीक है ना। दो पॉइंट मैं आपको देना चाहूंगा। अगर आप जानना चाहते हो कि भाई किस तरीके से पोटेंशियल ग्रेडियंट काम करता है एंड कोरोना क्या होता है, तो इन सब के लिए आप लेफ्ट वाला लेक्चर देख सकते हो। वहीं पे अगर आप जानना चाहते हो कि भाई इंसुलेटर का क्या रोल होता है Power System में, पोर्सिलिन और ग्लास के बीच में सबसे इंपॉर्टेंट पंचर स्ट्रेंथ और फ्लैश ओवर स्ट्रेंथ का क्या मतलब होता है, तो इसके लिए आप मेरा राइट वाला देख सकते हो लेक्चर। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए।